हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि बेसिक Structure क्या होता है स्टार्टअप का और बेसिक मिस्टेक्स क्या होते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आज अपन लोग अपन डिस्कस करने वाले हैं लाइक फर्स्ट स्टार्टअप का रिक्वायरमेंट क्या है और स्टार्टअप किस तरीके से चलाना चाहिए अगर बिज़नेस अगर आप चलाना चाह रहे हैं तो। तो फर्स्ट टाइम अगर आप बिज़नेस में हो तो लाइक फर्स्ट टाइम सो आपको ये मालूम होना चाहिए कि लाइक बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए पहले पैसों की ज़रूरत रहती है, ये कॉमन सी बात है। और इसके लिए आपको फर्स्ट इन्वेस्टर ढूंढना पड़ेगा, वो मे बी फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं या बाहर के लोग हो सकते हैं, बैंक हो सकते हैं और किसी और कंप इन्वेस्टमेंट कंपनी हो सकती है। सो इन्वेस्टमेंट मिलने के बाद आपको सर्टिफिकेशन में की ज़रूरत पड़ेगी। लाइक अगर आप सर्टिफिकेशन यानी कि लाइक फर्म रजिस्ट्रेशन हो या गवर्नमेंट के लाइक आपके लोकल सिटी का रजिस्ट्रेशन हो, वहाँ से आपको सर्टिफिकेशन लेना पड़ेगा। और उसके बाद सर्टिफिकेशन लेने के बाद आप लाइक आपके पास पैसे हैं तो लाइक आप इन फर्स्ट इन लोगों को हायर कीजिए। First sales, marketing, finance, production और मैनेजर। और फर्स्ट तो आप बेसिकली हर कोई ये काम करता है कि फर्स्ट इन्वेस्टमेंट लेने के बाद वो वो लेता है कि प्रोडक्शन के लिए मशीन्स मशीनरीज लेता है, या नहीं तो लाइक अगर मशीनरीज या जो कुछ भी रिक्वायरमेंट है, ऑफिस है या जो कुछ भी है, वो लेता है प्रोडक्शन के लिए। प्रोडक्शन का लेने के बाद वो क्या कर देता है, डायरेक्ट अपना प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट कर देता है। प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट करने के बाद प्रॉब्लम यह आता है कि तो प्रोडक्ट तो बन जाता है कि मगर मार्केट में सेल नहीं होने के कारण अर्निंग नहीं होती है। अर्निंग नहीं होने के कारण आप लॉस में चले जाते हो। तो इसके इसके वजह से आपका जो भी पैसा आया आप मार्केट में यानी कि खर्चा कर दिए और आपका ऊपर जो भी है लाइक आपका रेंट्स है और दूसरी चीज़ें हैं, इसकी वजह से आप जैसा जैसा महीना कंप्लीट होने आएगा तो आप प्रॉब्लम में गिर जाएंगे। तो आप फर्स्ट थिंग ये करना पड़ेगा कि फर्स्ट आप प्रोडक्शन लाइन सेट करने के बाद, प्रोडक्शन स्टार्ट करने के बाद आप फर्स्ट थिंग ये कीजिए कि लाइक सेल्स हायर कीजिए, सेल्स सेल्स हायर कीजिए और मार्केटिंग, उसके बाद मार्केटिंग हायर कीजिए, उसके बाद फाइनेंस हायर कीजिए, उसके बाद मैनेजर हायर कीजिए। आपके पास पैसे हैं इन सब के लिए और इससे ज़्यादा है तो एक एच आर एच आर भी आप हायर कीजिए। एच आर आपके लिए सब ये लाइक मैनेजर, सेल्स, मार्केटिंग और फाइनेंस सभी हायर करके देगा। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो स्टार्टिंग में तो आप ही को उतर के सभी करना पड़ेगा, जैसे कि प्रोडक्शन आप ही को करना पड़ेगा, सेल्स आप ही को करना पड़ेगा, मार्केटिंग आप ही को करना पड़ेगा, फाइनेंस आप ही को करना पड़ेगा। क्योंकि आप ऑफिस ले चुके हैं तो मे बी उतना तो पैसा रहेगा ही कि लाइक बेसिकली एक तो एम्प्लॉय को हायर करे। अगर अगर चल रहा है लाइक आपकी शॉप है और सब आपके शॉप पे आके सभी लोग ख़रीद कर जा रहे हैं, प्रॉफिट आ रहा है, तो लाइक मे बी इन लोग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सभी आप ही कर रहे हो। लाइक सेल्स की ज़रूरत नहीं, मार्केटिंग मार्केटिंग खुद शॉप खुद कर ले रहा है, सेल्स भी शॉप ही लेके आ रहा है, तो जस्ट आपको फाइनेंस और प्रोडक्शन पे ध्यान देना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं हो पा रहा और आपका बिजनेस Structure कुछ और है तो आपको ये करना पड़ेगा कि लाइक फर्स्ट आपको मेन मोस्टली सभी लोग यही करते हैं कि लाइक प्रोडक्शन के लिए, क्योंकि थोड़े बहुत ग्राहक आते रहते हैं तो लाइक हाथ के हाथ के नीचे कोई सपोर्ट के लिए आप क्या करते हो, प्रोडक्शन के अंडर आप हायर करते हो, लाइक आपके हाथ के नीचे लाइक मैन्युफैक्चरिंग के लिए हायर करते हो। मगर ये स्टेप बिल्कुल रॉन्ग है। फर्स्ट आप ये कीजिए कि सेल्स हायर कीजिए। सेल्स हायर करने की वजह से क्या होता है कि वो लाइक बाहर जाके उसको सेल्स हायर कीजिए और सेल्स के साथ उसको लाइक मार्केटिंग का भी काम साथ ही में दे दीजिए, मल्टीटास्किंग काम दे दीजिए, सेल्स भी दे दीजिए और मार्केटिंग भी दे दीजिए। सेल्स और मार्केटिंग में ये फ़र्क होता है कि सेल्स में ये होता है कि लाइक वो जाएगा और वो जाकर लाइक वहाँ बाहर से दूसरे कंपनीज या दूसरे शॉप्स वालों से मिलके आपके लिए ये आपका जो भी प्रोडक्ट है उसका सेल करके आएगा। मार्केटिंग में यह होता है कि लाइक वो जाके बैनर्स लगाते हैं या ले तो होर्डिंग्स लगाते हैं या और किसी और तरीके से लाइक मैसेजेस करते हैं, इस तरीके से आपका प्रचार करते हैं। और उसके बाद उसके बाद आप फाइनेंस हायर कीजिए, उसके बाद प्रोडक्शन फाइनेंस आप हैंडल कर लीजिए, प्रोडक्शन के लिए हायर कीजिए, उसके बाद फाइनेंस के लिए हायर कीजिए, मैनेजर हायर कीजिए। इसके बाद अगर इससे भी बड़ा बिजनेस Structure बिजनेस हो गया है तो लेकिन दूसरे स्ट्रक्चर्स की तरफ जा सकते हैं। आपको बेसिकली क्या चाहिए कि एक मेंटोर चाहिए जो हेल्प करे, जो गाइड करे कर सके आपको, यानी तो आप आ रहे हैं या नहीं तो आप खुद रिसर्च कर सकते हो, लाइक आप ऑनलाइन जाकर सर्च कर कीजिए लाइक पुराने इससे पहले किस कौन लोग थे आपके बिजनेस में करे और सक्सेस हुए, या और आपको एवरी सिक्स मंथ्स लाइक जाके स्पाई जाके चेक करना पड़ेगा कि लाइक आपके कॉम्पिटिटर्स किस तरीके से वो बिजनेस कर रहे हैं। और इससे अगर आपके पास पैसे नहीं है तो बेसिकली आपको स्किल्स डेवलप करने पड़ेंगे। स्किल्स डेवलप करने के बाद आप फेस टू फेस मार्केटिंग करके आप जाकर आप से सेल्स करके आपका स्किल्स सेल करके आप अर्निंग कर सकते हो। ये स्किल्स सीखने के लिए अगर आपको नहीं आता तो कोई बात नहीं, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको वीडियोस मिल जाएंगे और इन फ्यूचर भी वीडियोस आएंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मालूम हो हो सके। जैसे कि ग्राफिक डिज़ाइन है, वेबसाइट डिज़ाइन है और बहुत सारे स्किल्स है जो मेरे चैनल पे सिखाए जाते हैं, वहाँ से आप सीख सकते हो। Thank you.